एक नवंबर से सरकार कई सौगातें दे रही है। एक तरफ आदिवासी नृत्य महोत्सव की शुरुआत होगी तो दूसरी तरफ धान खरीदी की शुरुआत होगी। हमारे साथ में यहाँ पर मंत्री अमरजीत भगत है, उनसे ही हम जानेंगे कि किस तरीके की सौगातें और किस तरीके का कार्यक्रम Chhattisgarh में आयोजन कर रही है सरकार। मंत्री जी, सबसे बड़ा एक त्यौहार की तरह आप लोगों ने नृत्य महोत्सव को बना दिया है। आदिवासियों के लिए खास तौर पर देश विदेश में ऐसा प्लेटफॉर्म देखने को नहीं मिला था। क्या कुछ खास नज़ारा रहेगा इस बार?
Chhattisgarh राज्य स्थापना दिवस एक नवंबर, उस दिन राज्य का जन्म हुआ, राज्य का जन्मदिन है और पूरे प्रदेश के लोग एक नवंबर को त्यौहार के रूप में मनाने जा रहे हैं, जहां पर Chhattisgarh स्थापना दिवस का कार्यक्रम होगा, वहीं साथ में आदिवासी नृत्य महोत्सव का भी आयोजन हो रहा है। एक तरह से देश और दुनिया में Chhattisgarh की संस्कृति को स्थापित करने का जो बेड़ा Chhattisgarh के मुखिया माननीय भूपेश बघेल जी ने उठाया है, वो काबिल तारीफ़ है कि किस प्रकार से हम अपने संस्कृति को हम आगे बढ़ा सकते हैं, किस प्रकार से उस आयोजन के माध्यम से Chhattisgarh की समृद्धि के बारे में, Chhattisgarh की समृद्धि संस्कृति के बारे में और जो भी पॉजिटिव पक्ष है, जो भी सकारात्मक पक्ष है, उसको हम कैसे इस आयोजन के माध्यम से देश और दुनिया के सामने ला सकते हैं, एक प्रयास है। और मैं देख रहा हूँ कि जब से इसकी शुरुआत हुई है, लगातार इसमें सफलता मिल रही है और सराहना मिल रही है देश और विदेश में। इस बार भी बड़ी संख्या में विदेशी कलाकार यहाँ पर आ रहे हैं। तो
ये ये जो कलाकारों का आने का सिलसिला है, किस तरीके से आप उसको आ, कुछ देशों में भी आप लोगों ने निमंत्रण भेजा था, कितने देशों में निमंत्रण भेजा, कितने देशों से आ, निमंत्रण को मान लिया गया है और कौन-कौन से देशों से लोग आ रहे हैं?
निमंत्रण तो देश के अंदर लगभग सभी राज्यों में अपने प्रदेश के जनप्रतिनिधियों को और अधिकारियों का टीम बना करके माननीय मुख्यमंत्री जी ने भेजा था और निमंत्रण सब जगह पहुंचा है। अधिकांश राज्य आने की सहमति भी दिए हैं। पिछले बार भी लगभग सत्ताईस अट्ठाईस राज्य और पाँच लगभग जो केंद्र शासित राज्य है, वो वहाँ के प्रतिनिधि और कल्चर टीम भी इसमें भाग लिए थे। इस बार भी लगभग वही रहेगा, कुछ राज्यों को छोड़ करके दो तीन राज्य को हम नहीं बोल सकते, बाकी सभी राज्य उसमें सम्मिलित होंगे। साथ में विदेशों से भी लगभग अठारह या उन्नीस देश के लोग अपनी सहमति आने के लिए इसमें इच्छा जाहिर किए थे। उसमें से नौ देश के लोग जो है अभी आने का उनका कंफर्मेशन आया है। बाकी का जैसे जैसे आएगा हम, हम उसमें बता पाएंगे। तो अभी मैं अभी कहीं बाहर था, आज ही आया हूँ और कल से इस पर मैं फिर कंसंट्रेट करूँगा, तो बाकी अधिकारियों से और विभाग से बात करके और डिटेल से आप लोगों से बात करेंगे।
राज्य की शुरुआत यहाँ पर आप लोग सौगात भी देंगे, जिसमें धान खरीदी जो सरकार यहाँ पर करती है, एक बड़ा लक्ष्य उनकी तरफ से रखा जाता है और उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए भी देखा गया है कि आप लोगों ने रिकॉर्ड भी बनाया है। इस बार भी एक तारीख से धान खरीदी होगी। बारदाने को लेकर समस्या आती है, हमेशा भाजपा सवाल उठाती है। क्या कुछ इस बार परेशानियों को दूर करने के लिए आप लोगों ने लक्ष्य रखा है?
राज्य के पास सबसे बड़ा काम धान खरीदी का है। जिस प्रदेश में 80% से अधिक लोग कृषि कार्य करते हों और कृषि पर आधारित उनका जीवन हो और उनके द्वारा उत्पादन किया हुआ धान का खरीदी अगर सरकार करती है और उनको आकर्षक राशि देती है, राजीव गांधी किसान न्याय योजना के माध्यम से लोगों को इनपुट सब्सिडी देती है, तो मैं सोचता हूँ कि किसानों को इतना बड़ा योजना पूरे देश में और कहीं नहीं है। और जितने उत्साहित और कितने जितने जितने खुश Chhattisgarh के किसान हैं, मैं नहीं सोचता हूँ कि और राज्य में कहीं इस प्रकार का सरकार अपने किसानों को मदद करती होगी। एमएसपी के साथ साथ राजीव गांधी किसान न्याय योजना के माध्यम से दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ जो ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं उनको, और जो सामान्य खेती कर रहे हैं उनको नौ हज़ार रुपये प्रति एकड़, तो एक बड़ी राशि हो जाती है। और ठीक मौके में जब निंदाई गुड़ाई का काम हो, जब कटाई का काम हो, जब तीज त्यौहार का टाइम हो, उस समय पैसा के लिए जब किसान के पास दरकार रहती है, उस समय अगर पैसा उनके हाथ में आए तो इससे खुशी की बात और कुछ हो ही नहीं सकती है। तो एक नवंबर तो किसानों के लिए, Chhattisgarh प्रदेशवासियों के लिए बहुत बड़ा त्यौहार है, किसान त्यौहार है, राज्य का त्यौहार है। पक्ष विपक्ष सबके लिए, जो किसानी काम करते हैं सबके लिए बड़ी सौगात है।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। दो परेशानियां सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है कि दूसरे राज्यों से जो धान आता है, अवैध धान, उसको सरकार को रोकने के लिए एक बड़ा चैलेंज होता है, और दूसरा जो बारदाने की समस्या होती है, धान भीगने की समस्या होती है, वो एक बड़ा चैलेंज होता है। कैसे दूर करेंगे?
देखिए, तो धान जहाँ पर अधिक कीमत मिलेगा, किसी भी सामान का अगर अधिक कीमत मार्केट में रहेगा तो स्वाभाविक है कि वहाँ पर खपाने की कोशिश होगा। Chhattisgarh मार्केट ऐसा है कि यहाँ पर धान का सबसे अधिक दाम मिल रहा है, तो लोग जो व्यापारी हैं, जो बिचौलिए हैं, उनका कोशिश हमेशा रहता है। लेकिन हमारे विभाग के मुस्तैद अधिकारियों के मॉनिटरिंग से हमेशा से हम लोगों ने इस पे कार्रवाई किया और रोक लगाया है। खास करके जो सीमावर्ती जो प्रदेश है और जो ज़िला लगते हैं, जैसे झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, madhyaPradesh हो गया, इधर से उत्तर प्रदेश हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ये ये जो सीमावर्ती जो ज़िला है वहाँ से खपाने का कोशिश होता है और उसके लिए पहले से हम मॉनिटरिंग टीम बना करके उस पर हम लगातार उसका मॉनिटरिंग करते हैं तो और इस पे हमको सफलता भी मिलती है और जो पकड़ में आते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी करते हैं।
कार्रवाई तो होगी, लेकिन एक बड़ा लक्ष्य रखते हैं आप लोग हर बार। एक लाख करोड़ से ज़्यादा मीट्रिक टन धान की खरीदी का जो लक्ष्य था वो पिछली बार रखा गया था। इस बार का लक्ष्य कैसा रहेगा? अंठानवे लाख मीट्रिक टन धान खरीदी पिछली बार आप लोगों ने की थी, एक रिकॉर्ड बना था वो।
देखिए, पिछले साल अंठानवे लाख मीट्रिक टन और जब हमारी सरकार बनी तो पहला ओपनिंग हमारा था वो बयासी लाख मीट्रिक टन से। इन साल जो खरीदी करने जा रहे हैं वो एक सौ दस लाख मीट्रिक टन, तो बड़ा ये स्कोर होता है। उसको अचीव करने के लिए हमको तैयारी और बाकी कोशिश भी उसी ढंग से करनी पड़ती है। तो हम पूरे अधिकारियों को, विभाग को लगातार निर्देशित कर रहे हैं और इस पे कार्रवाई भी चल रही है।
बिल्कुल सक्रिय मंत्री हैं अमरजीत भगत, लगातार वो बैठक भी करते रहते हैं, मॉनिटरिंग भी करते रहते हैं। और जिस तरीके से इन्होंने कहा है कि एक बड़ा स्कोर, स्कोर बहुत मायने रखता है, क्योंकि Chhattisgarh में जब कांग्रेस की सरकार बनी तो भी एक बड़ा स्कोर उन्होंने किया था। नब्बे में से सत्तर विधानसभा सीटों में उन्होंने जिस तरीके से अपनी बढ़त बनाई थी। कुल मिलाकर Chhattisgarh सरकार की तरफ से जो भी योजनाएं लॉन्च की जा रही है, स्कोर बनाने की कोशिश यहाँ पर है। और इस बार धान खरीदी का स्कोर कितना पहुँचेगा ये आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। Chhattisgarh से TV9 के लिए अमित मिश्रा।